आज से कुछी दिन बाद इसी महने के अंत में गुप्त नवरात्री शुरू हो रही है। गुप्त नवरात्री से ठीक पहले पावगड में माकाली का ये शक्ति पीछ, महाकाली मंदीर अपने भव्य और दिव्य स्वरूप में हमारे सामने है। शक्ति और साधना की यही विशेष्टा होती है। गुप्त नवरात्री है, लेकिन शक्ति सुप्त नहीं होती है, शक्ति कभी लुप्त नहीं होती है। जब स्रधा, साधना और तपस्या फलिभूत होते हैं, तो शक्ति अपने पूर्ण वैभव के साध प्रगट हो जाती है। पावागड में महकाली के आशिरवात से हम गुजरात और भारत की उसी शक्ति का प्राकट देख रहे हैं। आज सद्यों बाद महकाली का ये मंदीर अपने विशार स्वरूप में हमारे सामने हमारे मस्तक को भी उचा कर देता है। आज सद्यों बाद पावागड मंदीर में एक बार फीर शिकर पर द्वज भरा रहा है। ये शिकर द्वज केवल हमारी और आस्था और आध्यात्नव का ही प्रतिक नहीं है। ये शिकर द्वज इस बात का भी प्रतिक है कि सदियां बदलती हैं। यूग बदलते हैं लेकिन आस्था का शिकर सास्वत रहता है।